हालो एब्रीवन वेलकम टू अपनी उनिवर्सिटी सबसे पहले तो आप सभी को प्यार भरा नमश्कार दोस्तो आज है वर्ल्ड वाटर डई यानि कि विश्वय जल दिवस्त हर साल 22 मार्च को हम वर्ल्ड वाटर डई के रूप में सेलिब्रेट करते हैं यूवन वर्ल्ड व कुछ बेसिक फैक्ट्स हैं जो जिनके उपर बात करते हैं जो आपके एक्जाम के लिए इंपोर्टेंट है वर्ल्ड वाटर डे के रूप में सबसे पहला तो देखो वर्ल्ड वाटर डे की जब हम बात करते हैं तो विश्वा जल दिवत है यह आपका हर साल 22 मार्च को बना किया गया था यह यूनाइटेड नेशन संट राष्र संग की द्वारा यह आपका प्रपोज किया गया था प्रस्तावित किया गया था तो इसको हर साल 22 मार्च को हम मनाते हैं साथ में दोस्तों exam point of view से बात करें तो goal number 6 की पूर्ती के लिए यानि SDG goal 6 है वो क्या है सभी के लिए पानी और स्वस्ता water for all water and sanitation के लिए आपका कौन सा goal है 6 number goal water and sanitation तो exam के लिए आपको याद अखना है कि जल के लिए कौन सा goal है तो goal number 6 साथ में दोस्तों कुछ और facts की हम बात करें जो आपके exam point of view से important है पहला तो ये है कि पृत्वी का total area है उसका 70% area है 70% जो area है जो जल के द्वारा गिरावा है जो किसके द्वारा covered है आपका जल के द्वारा इस में से 70% में से only 3% पानी बाकि सारा का सारा पानी है जो आपका क्या है saline water है तो हमारे पास में only 3% पानी जो है वो क्या है आपका मीठा पानी है बाकि सारा का सारा saline water और ये 70% area है जो पानी से हमारा गिरा हुआ है इसको आपको याद रखना है तो यह आपके कुछ important facts थे जो world water day के रूप में के लिए आपकी important है, theme इस बार के आपको जरूर याद रखनी है, theme क्या है इस बार की water for peace, water for peace इस बार की theme है, तो कि हम 22 मार्च को हर साल मनाते हैं, तो उमीद करता हूं कि यह session आपको help करेगा, ठीक है जी, बाकि आप सभी के लि और इसमें अभी आपको जितने भी हमारे courses हैं, उन सब पर 20% का offer है वो आपको मिलेगा, ठीक है, और यह offer आपका 26 मार्च तक valid है, इसके लिए आपको क्या करना है, holy 20 code लगाना है, holy 20 code जैसे ही आप लगाएंगे तो instant आपको 20% discount है, जितने भी test series हैं, जितने भी courses हैं, उन इदिंगा, पुछ है